कन्या राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, भगवान जब देते हैं तो छप्पर फाड़ कर देते हैं और अब कुछ ऐसे ही घटना आप सभी के जीवन में भी होने वाला है। दोस्तों, आज के इस वीडियो को अकेले में शांत होकर देखना। आज शाम के छह बजकर दस मिनट के बाद आप सभी के जीवन में कुछ ऐसे ही बड़ी घटना होने वाली है जिससे आप सभी का घर और परिवार खुशी से पागल हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, एक साथ आपको पांच बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है। पांच बड़े जगह से आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो को ध्यान से आज तक देखिएगा। यह वीडियो आप सभी के लिए सबसे ज्यादा भाग्यशाली वीडियो साथ होगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्रभु श्री राम जी की, भोलेनाथ जी के सच्चे भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हृदय भाव से जय भोलेनाथ, जय श्री राम, जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। आपकी किस्मत अब तरक्की के घोड़े पर सवार हो चुकी है और आने वाले समय में यह और भी ऊंचाइयों को छूने वाली है। मेरे प्यारे मित्रों, आपकी किस्मत ने अब ऐसी पलटी मारी है कि सब लोग बस देखते रह जाएंगे। अगले 48 घंटों में आपके जीवन में एक जबरदस्त बदलाव आने वाला है। यह ज्योतिष कार्यक्रम बेहद खास है और संपूर्ण रूप से ग्रह गोचर के प्रभावों पर आधारित है, इसलिए इसे थोड़ा भी मिस ना करें, क्योंकि आपकी किस्मत अब आपके पक्ष में होने जा रही है। जी हां, आने वाले 48 घंटों के भीतर तीन बड़े ग्रह आपकी कुंडली में अपना प्रभाव डालने वाले हैं। इस ग्रह के असर से आपका भाग्य बदल जाएगा और यह परिवर्तन आपके लिए एक सुखद अनुभव लेकर आएगा। अगले 48 घंटों में आपको ऐसा अनुभव होगा जैसे पैसों की बारिश हो रही हो और आपकी जिंदगी में खुशियों की बाढ़ आ गई हो। यह एक ऐसी घटना है जो आपकी जिंदगी को पूरी तरह बदल देगी, इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी नजरअंदाज मत करना और इसे पूरा देखना, क्योंकि यदि आप इसे नहीं देखते तो बाद में जरूर पछताएंगे। आने वाले समय में आपकी खुशखबरी का ऐसा द्वार आने वाला है जिसे देखकर आपके विरोधी हैरान रह जाएंगे। हां, वह खुशखबरी जिसका आपको बरसों से इंतजार था, अब बस एक झटके में आपके पास आने वाली है। भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं। अगर कल सूर्य के उदय से पहले आपका भाग्य नहीं बदला तो फिर आप मेरा नाम बदल देना। अब हर तरफ बस आपकी जीत की चर्चा होगी और आपके कामयाबी के अंडे चारों ओर लहराएंगे। ऐसी खुशखबरी ना तो आपने पहले कभी सुनी होगी, ना ही शायद आगे सुन पाएंगे। यह एक सुनहरा मौका है, इसका पूरा फायदा उठाएं, वरना जिंदगी भर भटकते रह जाएंगे।
देवों के देव भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से अब आप सोने के महल में राज करने के लिए तैयार हो जाइए। यह समय है अपने सपनों को सच होते देखने का और आपके जीवन में छप्पर फाड़ खुशियों की बौछार आने वाली है। अब हर जगह बस आपके कामयाबी की गूंज होगी। जी हां, आने वाले 48 घंटों में दो बड़ी और अद्भुत घटनाएं आपकी राशि वालों की कुंडली में घटने जा रही हैं। अचानक आपकी किस्मत ऐसा मोड़ लेगी कि आपको जीवन के सारे सुख मिल जाएंगे। देवों के देव भगवान भोलेनाथ एक नया खेल शुरू करने जा रहे हैं। यह दिन आपके लिए बेहद लाभदायक साबित होगा, क्योंकि 10 बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है। जी हां, भगवान भोलेनाथ का यह वादा है कि आपकी जिंदगी बदल जाएगी। कहते हैं भगवान सबको एक मौका जरूर देते हैं और यह मौका आपके लिए है। भोलेनाथ के आशीर्वाद से अब आपके हर प्रयास में जीत होगी। जब व्यक्ति का समय अच्छा होता है तो जीवन में सब कुछ शुभ होता है और अब यही समय आपके साथ है। जी हां, आने वाले 48 घंटों में ऐसा बड़ा बदलाव आएगा कि आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। यह परिवर्तन इतना गहरा होगा कि आपका दिमाग भी चकरा जाएगा। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए एक साधारण ज्योतिष कार्यक्रम नहीं, बल्कि एक वरदान है। इस समय सोचने का नहीं, बल्कि सभी काम छोड़कर ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखने का है। जो इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखेगा वही अपने जीवन में बदलाव ला सकेगा। भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद अब आपकी किस्मत को निखारने वाला है। अगले 48 घंटों में आपकी जिंदगी में एक बड़ा मोड़ आने वाला है। इस महासंयोग के चलते आपकी किस्मत पल मारेगी और लोग बस देखते रह जाएंगे। भोलेनाथ का आशीर्वाद अब आपके ऊपर है। यह समय आपके जीवन में बड़े परिवर्तन और खुशियों की सौगात लेकर आएगा, तक कि आप 10 करोड़ की संपत्ति के भी हकदार बन सकते हैं, बशर्ते आप इसके लिए तैयार रहे। शायद आपको इस पर विश्वास ना हो, लेकिन जब यह बदलाव आपके जीवन में दिखने लगेगा तो आपको खुद यकीन हो जाएगा। याद रखिए, इस धरती पर कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो आपकी बराबरी कर सके। जितनी सफलता आप अपने पूरे जीवन में नहीं पा सके, वह भगवान भोलेनाथ आपको एक झटके में दे सकते हैं। बड़े बड़े राजा महाराजा भी आपके आगे नतमस्तक होंगे। जब किसी के जीवन में ऐसा महासंयोग बनता है तो उसकी किस्मत बदल जाती है। यह दो घटनाएं जो आपकी राशि में होने जा रही हैं, उन्हें रोकने की ताकत दुनिया में किसी के पास नहीं है। यह सब कुछ भगवान के 33 करोड़ देवी देवताओं के आशीर्वाद से हो रहा है। आपकी प्रतीक्षा अब समाप्त होने वाली है और आपको अपने धैर्य का फल मिलने वाला है। जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तब भी भगवान का दरवाजा खुला रहता है। इसलिए ईश्वर से उम्मीद रखिए। अगर आप चाहते हैं कि जीवन में कभी धोखा ना मिले तो ईश्वर पर और खुद पर विश्वास बनाए रखें।
आपने अपने जीवन में हमेशा ईमानदारी से काम किया है और अब उस ईमानदारी का फल आपको मिलने वाला है। जब आप सही रास्ते पर चलते हैं और अच्छे कर्म करते हैं तो ईश्वर आपकी छोटी मोटी गलतियों को माफ कर देते हैं, क्योंकि अनजाने में की गई गलती कोई बड़ी गलती नहीं होती। लेकिन जो इंसान जानबूझकर गलती करता है उसे ईश्वर कभी माफ नहीं करते और उसे दंड देकर ही रहते हैं। एक व्यक्ति ने ईश्वर से कहा, मैं अपराधी हूं। ईश्वर ने जवाब दिया, क्षमा कर दूंगा। मैंने कहा, परेशान हूं मैं। ईश्वर ने कहा, संभाल लूंगा। मैंने कहा, अकेला हूं मैं। ईश्वर बोले, हमेशा साथ हूं मैं। मैंने कहा, बहुत उदास हूं मैं। ईश्वर ने कहा, नजर उठाकर देख, तेरे आसपास हूं मैं। यही कारण है कि मैं कहता हूं, जहां कोई नहीं होता वहीं ईश्वर होते हैं। अगर यह बात समझ में आई हो तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से लिखें, जी गुरुजी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि किस प्रकार से आपको लाभ मिलेगा, चाहे वह नौकरी, व्यापार, करियर, व्यवसाय, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन या दैनिक दिनचर्या से संबंधित हो। हम इन सभी विषयों पर विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा निवेदन है कि यदि आपने इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक करें। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं, वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें ताकि आपको हमारी नई ज्योतिष कार्यक्रम की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। अब भगवान भोलेनाथ जी का नाम लेकर इस ज्योतिष कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। एक सुंदर और अनमोल विचार के साथ। किसी ने खूब कहा है, जिंदगी के सिर्फ दो दिन होते हैं, एक दिन आपके पक्ष में और एक दिन आपके खिलाफ। जिस दिन आपके पक्ष में हो उस दिन अभिमान मत करना और जिस दिन आपके खिलाफ हो उस दिन सब्र से काम लेना, क्योंकि वक्त बदल जाएगा। जो बदला जा सकता है उसे बदलो, जो बदला नहीं जा सकता उसे स्वीकार करो, और जो स्वीकार नहीं किया जा सकता उसे दूर हो जाओ। लेकिन खुद को खुश रखना यह भी एक बड़ी जिम्मेदारी है। पछतावा अतीत को नहीं बदल सकता और चिंता भविष्य को नहीं संभाल सकती, इसलिए वर्तमान का आनंद लेना ही जीवन का सच्चा सुख है। अगर यह बात समझ में आई हो और गुरुजी की इन बातों से आप सहमत हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, जी गुरुजी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। अगर आप भगवान पर विश्वास रखते हैं तो उनकी शक्ति पर भी विश्वास करना सीखिए। भगवान अक्सर आपकी भक्ति, धैर्य और सच्चाई की परीक्षा लेते हैं और आने वाले 48 घंटों में आपके साथ भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। आपने बिल्कुल सही सुना।
आने वाले 48 घंटों के भीतर दो बड़ी और अद्भुत घटनाएं आपके जीवन में होने जा रही हैं। यह ऐसी घटनाएं होंगी जिनकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। यह खुशखबरी आपके पूरे परिवार को खुशियों से भर देगी। जी हां, आपके जीवन में इतनी बड़ी और सुखद घटनाएं घटित होंगी कि आपके परिवार के लोग खुशी से झूम उठेंगे। यह बड़ी और महत्वपूर्ण खुशखबरी क्या होगी, कौन-कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है, किस-किस क्षेत्र से भारी धन लाभ होगा और किस प्रकार भगवान का चमत्कार आपके जीवन में प्रकट होगा, यही सब हम इस ज्योतिष कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि इस समय भगवान भोलेनाथ की विशेष कृपा आपके ऊपर है। इस कृपा के प्रभाव से आप अपने जीवन में सफलताएं प्राप्त करेंगे और आपका भाग्य आपके साथ खड़ा होगा। आज मैं आपके सामने एक ऐसा राज खोलने जा रहा हूं जिसे जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। यह एक ऐसा सच है जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। यह सच्चाई आपके सामने होते हुए भी आप इसे अब तक नहीं जानते थे, लेकिन अब वक्त आ गया है जब आपको इसकी पूरी सच्चाई का पता चलेगा। इस ज्योतिष कार्यक्रम में मैं आपको एक ऐसी जानकारी देने जा रहा हूं जो आपकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल सकती है। अब वह समय आ गया है कि इस झूठ के पर्दे को हटाया जाए जिससे आपके जीवन में छिपे हर भ्रम और धोखे का अंत हो सके। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके वर्तमान, भूतकाल और भविष्य सभी पर असर डालने वाला है। लेकिन सबसे पहले आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक कर दें, क्योंकि यह आपके लिए बिल्कुल निःशुल्क है और आपके इस छोटे से समर्थन का मेरे लिए बहुत महत्व है। मैं जानता हूं कि आप अब तक इस राज्य से अनजान थे, लेकिन अब इसे जानने का समय आ गया है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में मैं आपको एक ऐसी जानकारी देने जा रहा हूं जिसे जानकर आपके जीवन में अगले 10 से 12 घंटों में ऐसी घटनाएं घट जो आपको हैरान कर देंगी। आपके परिवार के सदस्य, दादी, नानी सभी इस बात को सुनकर चौंक जाएंगे। अगले 10 से 12 घंटे आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण क्षण हो सकते हैं, इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यान से देखना बहुत जरूरी है। अगर आपने इसे पूरा नहीं देखा तो हो सकता है भगवान भी आपको बचा ना सके। मैं आपसे वादा करता हूं कि जो बातें मैं यहां कहने वाला हूं वे आपके दिल को झक छोड़ देंगी। यह कोई साधारण ज्योतिष कार्यक्रम नहीं है, यह आपकी जिंदगी को पूरी तरह से बदल सकता है। मेरी सलाह है कि इसे अकेले और शांत माहौल में देखें। किसी भी रुकावट से बचने के लिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक बंद कमरे में देखना सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि जो जानकारी मैं साझा करने वाला हूं उसे सुनकर आप खुद को संभाल नहीं पाएंगे। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके जीवन के हर दुख को दूर कर सकता है।
आज जो रहस्य मैं उजागर करने जा रहा हूं वह आपके सभी कष्टों का अंत कर सकता है। आपको केवल ध्यान से सुनने और समझने की जरूरत है कि मैं क्या कह रहा हूं। यह जानकारी आपकी जिंदगी का एक नया अध्याय खोल सकती है। अगर आपने अभी तक इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किया है तो कृपया अभी लाइक कर दें। इससे न केवल मुझे आपका समर्थन मिलेगा, बल्कि यह सुनिश्चित होगा कि आप इस महत्वपूर्ण जानकारी को पूरी तरह से ग्रहण कर रहे हैं। साथ ही कमेंट बॉक्स में ओम विष्णु देवाय नमः और ओम महाकालेश्वर नमः जरूर लिखें। यह सिर्फ एक साधारण कमेंट नहीं है, बल्कि एक शक्ति है जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल सकती है। अगले 10 से 12 घंटों में कुछ ऐसा होने वाला है जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जो कुछ भी मैं कह रहा हूं वह 100% सत्य है। मेरे ऊपर भरोसा करें और इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखें। जब यह ज्योतिष कार्यक्रम समाप्त होगा तो आप खुद को एक नए जीवन में पाएंगे। इसे नजरअंदाज करना आपके लिए एक बहुत बड़ी भूल साबित हो सकती है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में कही गई हर बात का आपके जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ेगा और यह आपके भविष्य को पूरी तरह से बदल सकता है। यदि आपने इस ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यान से देखा और दिए गए निर्देशों के अनुसार कार्य किया तो आपके जीवन में खुशियों का एक नया अध्याय शुरू होगा। याद रखें, यह कोई साधारण ज्योतिष कार्यक्रम नहीं है। यह आपकी जिंदगी को बदलने की क्षमता रखता है। ज्योतिष कार्यक्रम देखने के बाद आप खुद को धन्य महसूस करेंगे और आपका जीवन पहले जैसा नहीं रहेगा। इसलिए बिना समय गंवाए इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें और सभी निर्देशों का पालन करें। साथ ही लाइक और कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि यह आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। अब समय आ गया है आपके जीवन के सबसे बड़े रहस्य को जानने का। ध्यानपूर्वक सुने, समझे और ज्योतिष कार्यक्रम के अंत तक बने रहे, क्योंकि इससे आपका जीवन एक नया मोड़ ले सकता है। भगवान आपको आशीर्वाद दें और आपकी सभी परेशानियों का अंत हो। हमें उम्मीद है कि आप इस ज्योतिष कार्यक्रम से जो सीखेंगे वह आपके जीवन को बेहतर बनाएगा। अगले 10 से 12 घंटे आपके लिए एक नई शुरुआत की तरह होंगे, इसीलिए शुरू से अंत तक ज्योतिष कार्यक्रम में बने रहे ताकि आपको हर जानकारी सही तरीके से मिल सके। आने वाले 10 से 12 घंटे आपके लिए खुशियों से भरे होंगे, क्योंकि इन दिनों में ग्रहों की चाल आपके पक्ष में है। ग्रहों का यह शुभ प्रभाव आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां लाने वाला है। यदि आप लंबे समय से बेरोजगारी की स्थिति में थे, अच्छी नौकरी की तलाश में दर दर भटक रहे थे, तो अब परिस्थितियां आपके लिए बदलने वाली हैं। आपको एक अच्छे पद पर नौकरी मिलेगी और जो वेतन आपको मिलेगा उससे आपका घर परिवार भी खुशहाल हो जाएगा और आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी।
हालांकि निवेश के मामलों में सतर्क रहना बहुत जरूरी है। कुछ लोग आपको गलत जगह निवेश करने के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं और आपका ध्यान भटका सकते हैं, इसलिए किसी भी निवेश से पहले अच्छी तरह सोच विचार करें। हर कोई आपका फायदा नहीं सोचता, बल्कि पहले अपना लाभ देखता है। ऐसे में बिना पूरी जानकारी के निवेश करने से बचे, वरना आपका पैसा डूब सकता है। वहीं नौकरी करने वालों के लिए यह समय तरक्की और नए अवसर लेकर आ सकता है। किस्मत आपका साथ देगी और आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। लेकिन ध्यान रखें कि अपनी मनमर्जी से फैसले लेना ले। आप स्वभाव से बहुत सरल और सच्चे इंसान हैं, इसलिए दूसरों की बातों में आसानी से आ जाते हैं। इसका फायदा कुछ लोग उठा सकते हैं। सतर्क रहे और समझदारी से निर्णय लें। यह दो देवता आपके घर आने वाले हैं। आपको बता दें, यह दो देवता समय समय पर आपके घर आते रहते हैं और जब भी यह दोनों देवता आपके घर आते हैं तो आपको कुछ ना कुछ ऐसा संकेत जरूर देता है ताकि आप यह पता लगा सके यह दो देवता आपके घर आने वाले हैं। लेकिन अभी तक आप इस बात से अनजान हैं, अभी तक आपको यह पता नहीं चल पाया है कि आखिर वह कौन सा दो देवता है जो समय समय पर आपके घर आते रहते हैं। तो आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको कुछ ऐसा संकेत के बारे में बताने वाले हैं जिससे आप यह पता लगा सकते हैं कि वह कौन सा दो देवता है जो आपके घर आने वाला है और क्यों यह देवता आपके घर आने वाले हैं। सब कुछ इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। लेकिन अगर आप इस बार इन देवताओं को पहचान नहीं पाए, अगर इस बार इन देवताओं का संकेत आप समझ नहीं पाए, तो आपके लिए बहुत भारी मुसीबत खड़ा हो सकता है। इन देवताओं ने ही यह फैसला लिया है कि आपका जिंदगी स्वर्ग जैसा सुंदर बना देंगे, लेकिन इन देवताओं का भी कुछ मांग है जिसे आपको पूरा करना होगा। अगर आप इन देवताओं का जो मांग है उसे पूरा नहीं करते हैं तो यह दोनों देवता आपसे क्रोधित हो जाएंगे, यह दोनों देवता आपसे नाराज हो जाएंगे और आपके जीवन में बहुत बड़ा बड़ा तांडव करेंगे, आपका जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद करके रख देंगे। लेकिन अगर आप यह एक चीज खुशी खुशी इन देवताओं को दे देते हैं तो यह दोनों देवता आपसे बहुत अधिक प्रसन्न हो जाएंगे, यह दोनों देवता आपसे बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे। यह दोनों देवता मिलकर आपको करोड़पति बना देंगे। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। लेकिन आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना होगा। आपको बता दें, अगले 10 से 12 घंटे के अंदर यह दो देवता आपके घर में प्रवेश करने वाला है और यह दोनों देवता आपके घर में प्रवेश करेंगे। उससे पहले आपको यह एक संकेत अवश्य देंगे। तो अगर अगले 10 से 12 घंटे के अंदर आपको यह एक संकेत मिलता है तो समझ जाइए कि यह दो देवता आपके घर में प्रवेश करने वाले हैं। आपको बता दें, यह दोनों देवता आपके घर में प्रवेश करेंगे।
उससे पहले जो संकेत आपको मिलने वाला है उसके बारे में आपको आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताएंगे, इसलिए पूरा ज्योतिष कार्यक्रम अंत तक देखना। फिलहाल मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी तैयार करने में मुझे काफी ज्यादा समय लगता है। उसके बाद आपके लिए इतना खास महत्वपूर्ण जानकारी तैयार होता है और इसके बदले आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, बस आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप हमारी इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक कर दें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाए। यही आपसे एक छोटा सा विनती है। अब आपके साथ जो होने वाला है उसे देखकर आज पड़ोस के लोगों में खलबली मच जाएगा, आपके आस पड़ोस के लोगों में बवाल मच जाएगा। जी हां, ऐसा बड़ा परिवर्तन आपका जीवन में होने वाला है। अब आपका जीवन का इतिहास बदलने वाला है। अब आपका जिंदगी पहले जैसा नहीं रहेगा। अब आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा। मेरा बात मजाक समझने की भूल मत करना, मेरा बात हल्के में मत लेना, वरना बहुत पछताओगे। आपको बता दें, अगले 10 से 12 घंटे तक किसी भी प्रकार की कोई गलत कार्य ना करें। अगले 10 से 12 घंटे तक बहुत ज्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है, क्योंकि आपकी छोटी सी गलती और आपका पूरा जिंदगी तबाह कर सकता है। आपको बता दें, अगले 10 से 12 घंटे तक, 12 घंटे तक आप जितना ज्यादा सतर्क रहेंगे, आपके ऊपर इन देवताओं का कृपा उतना ही अधिक होगा। यह दोनों देवता मिलकर आपको बहुत बड़ी बड़ी कामयाबी देंगे। यह दोनों देवता मिलकर आपके साथ बहुत बड़ा बड़ा चमत्कार करेंगे। यह दोनों देवता मिलकर आपके जीवन में जो बड़ा बड़ा चमत्कार करेंगे, उसे देखकर आपके आस पड़ोस के लोग लोगों में खलबली मच जाएगा। लेकिन यह दोनों देवता 10 से 12 घंटे के अंदर आपके घर में प्रवेश करने वाला है, इसलिए आपको अपने घर के साफ सफाई पर बहुत अधिक ध्यान देना होगा। अगर आप अपने घर की साफ सफाई पर अच्छे से ध्यान नहीं देंगे तो यह दोनों देवता आपके घर के दरवाजे से ही वापस लौट जाएंगे और आपसे क्रोधित हो जाएंगे। इसलिए घर का अच्छे से साफ सफाई करना अनिवार्य है। घर का एक एक कोना अच्छे से साफ होना चाहिए। 10 से 12 घंटे के अंदर यह दोनों देवता आपके घर प्रवेश करेंगे। 10 से 12 घंटे के अंदर इन दोनों देवताओं का चरण आपके घर आंगन में पड़ने वाला है और आपका जिंदगी बदलने वाला है। तो आखिर आप यह पता कैसे लगाएंगे कि यह दोनों देवता आपके घर प्रवेश करने वाले हैं, ये दोनों देवता आपके घर आने वाले हैं? तो आपको बता दें, यह दोनों देवता आपके घर आएंगे उसके पहले आपके घर में सांप दिखाई देगा। आपके घर में अगले 10 से 12 घंटे के अंदर कोई सांप दिखाई देता है तो समझ जाइए कि आपके घर में देवों का देव महादेव जी और जगत का पालनहार भगवान श्री कृष्ण जी आपके घर आने वाले हैं और आपको करोड़पति बनने वाले हैं।
यह दोनों देवता मिलकर आपका जीवन पूरी तरह से बदल देंगे। ये दोनों देवता मिलकर आपका जिंदगी स्वर्ग जैसा सुंदर बना देगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं, गीता की कसम खाकर कहता हूं, यह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, यह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा गद्दार है। आपको बता दें, इस व्यक्ति को आप पहचान नहीं पा रहे हैं। यह व्यक्ति आपके आसपास ही रहता है, लेकिन फिर भी आप इसे पहचान नहीं पा रहे हैं। जाने अनजाने में आप बहुत बड़ा आस्तीन का सांप पाल रहे हैं। समय रहते हो जाइए सावधान, वरना बहुत भारी मुसीबत में फंसोगा, क्योंकि राहु, शनि और मंगल ग्रह आपका कुंडली में विराजमान कर चुके हैं और यह तीनों ग्रह मिलकर आपके जीवन में बहुत बड़ा तांडव करने वाला है। अब आपके साथ बहुत बड़ा बड़ा घटना होने वाला है। आज की ज्योतिष कार्यक्रम बिल्कुल भी नजरअंदाज मत करना। आज का ज्योतिष कार्यक्रम बहुत कीमती है, इसीलिए थोड़ा सा समय निकालकर ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना, क्योंकि मेरा भविष्यवाणी ग्रह गोचर के आधार पर 100% सटीक है। क्योंकि इस ज्योतिष कार्यक्रम को आपका ज का राशि चंद्र राशि के आधार पर तैयार किया गया है। बहुत अच्छे से जांच पड़ताल करके, बहुत अच्छे से विश्लेषण करके आज इस ज्योतिष कार्यक्रम का निर्माण किया गया है, जो कि आप लोगों के लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण है। यह ज्योतिष कार्यक्रम नहीं, ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए रामबाण साबित होगा। बस आपको ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना होगा। इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से आपका दुश्मन का पर्दाफाश करने वाले हैं। जी हां, दुश्मन का सच्चाई आप सभी को बताने वाले हैं। आपको इस व्यक्ति से बचकर रहना होगा, क्योंकि यह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और आपके ही घर में छुपा है। आपको बता दें, आप पिछले कई सालों से, कई महीनों से बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना कर रहे हैं, क्योंकि आप जिस हिसाब से मेहनत कर रहे हैं उस हिसाब से आपको मेहनत का फल नहीं मिल रहा है। पहले आप जो भी काम करते थे उस काम में आपको सफलता मिलता था, लेकिन अब बिल्कुल उसका उल्टा हो रहा है। अब आप जो भी काम करते हैं वह काम आपका पूरा नहीं हो पता है आखिर ऐसा आपके साथ क्यों होता है, इसका मुख्य कारण क्या है, सब कुछ इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। आप अपने जीवन में बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना करें, आप अपने जीवन में बहुत ही अधिक दुखों का सामना कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है किसी ने आपका किस्मत को बांध रखा है, जिस वजह से हर एक मोड़ पर आपको असफलता मिलता है। आपको बता दें, अब आपके जीवन भी एक के बाद एक बड़ा चमत्कार देखने को मिलेगा, लेकिन अब आपको थोड़ा बहुत सावधान रहना होगा। आपको बता दें, जो आज इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा, उस व्यक्ति का भाग्य बदल जाएगा, उस व्यक्ति का किस्मत चमक जाएगा। इसलिए आप थोड़ा सा समय निकालकर इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखें। जैसे कि मैं देख पा रहा हूं, आप किसी के साथ बुरा वह बात नहीं करते हैं, छोटा हो या बड़ा, आप सबका सम्मान करते हैं, लेकिन आपके साथ इसका बिल्कुल उल्टा होता है।
आपका कोई भी व्यक्ति सम्मान नहीं करता है, कोई भी आपका मेहनत का सराहना नहीं करता है और आपको आपका मेहनत का फल भी नहीं मिलता है। आखिर ऐसा क्यों आपके साथ होता है? क्या देवी देवता आपसे नाराज हैं या फिर कोई और कारण है, या फिर आपका दुश्मन ने आपके ऊपर जादू टोना कर दिया है? आखिर किस वजह से लोग आपको मान सम्मान नहीं देती हैं, किस वजह से आपको मेहनत का फल नहीं मिलता है? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं। बस आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखना होगा। आपको बता दें, इस नाम का दुश्मन पिछले कई सालों से, कई महीनों से आपके पीछे पड़ा है और यह व्यक्ति आपके ऊपर जादू टोना करके आपको बर्बाद कर रहा है, क्योंकि यह व्यक्ति कभी नहीं चाहता है कि आप जीवन में ढेर सारा तरक्की करें, बड़ी बड़ी का कामयाबी हासिल करें, आप अपना जीवन अच्छे से जी, ऐसा यह व्यक्ति कभी नहीं चाहता है। इसलिए इस नाम के व्यक्ति से आपको दूर रहना होगा, नहीं तो यह व्यक्ति आपका जीना हराम कर देंगे। अब जो सच्चाई आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आपको 440 वोल्ट का झटका लगने वाला है, क्योंकि आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे कि आपके साथ ऐसा कोई घटना होने वाला है। अब जो आपके साथ होगा उसके बारे में सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। अब जो सच्चाई आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा, क्योंकि आपका दुश्मन कोई बाहर का व्यक्ति नहीं है, आपका दुश्मन आपके ही घर में छुपा है। आपका परिवार का ही एक व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और यह व्यक्ति पिछले सात जन्मों से आपके पीछे हाथ धोकर पड़ा है। यह व्यक्ति आपको अपने हाथों से बर्बाद करना चाहता है। इसलिए दो मेरा आपसे सलाह रहेगा कि इस व्यक्ति से आप थोड़ा दूरी बना लें और आप अपना कोई भी गुप्त राज इस व्यक्ति को ना बताएं। यह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। इस व्यक्ति से आप जितना सावधान रहेंगे आपके लिए उतना ही अच्छा रहेगा। इस व्यक्ति का नाम आर अक्षर से शुरू होता है। अगर आपके परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति है जिनका नाम आर अक्षर से शुरू होता है तो उनसे थोड़ा दूरी बना ले, नहीं तो यह व्यक्ति आपका पूरा जिंदगी बर्बाद करके रख देगा। इस बात की गारंटी है, बागेश्वर धाम का भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होता है। अब यह घटना हर हाल में होकर रहेगा। आपको बता दें, 10 से 12 घंटे के अंदर आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगा, लेकिन आपको ज्योतिष कार्यक्रम पूरा अंत तक देखना होगा। 10 से 12 घंटे के अंदर आप करोड़ों का मालिक बन जाएंगे। ऐसा बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। लेकिन इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो महत्वपूर्ण बातें आपको बताने वाले हैं उसे ध्यान से सुनना होगा। यकीन मानिए, आपका जिंदगी स्वर्ग से भी सुंदर हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं आपको मोह मांगा इनाम दूंगा। लेकिन जैसे हमने आपको कहा कि इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना होगा, वैसे ही आपको ज्योतिष कार्यक्रम पूरा अंत तक देखना होगा। दूध का दूध, पानी का पानी कर दूंगा। बस ज्योतिष कार्यक्रम अंत तक देखना। आपको बता दें, जब किसी व्यक्ति के जीवन में अचानक बहुत बड़ा बदलाव होता है, जब किसी व्यक्ति के जीवन में अचानक बहुत ज्यादा धन लाभ होता है, यूं कहें तो जब किसी व्यक्ति के साथ अचानक बहुत बड़ा बड़ा चमत्कार होने लगता है तो वह इंसान खुशी के मारे रोने लग जाते हैं। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, खुशी के मारे अपने आंसू को रोक नहीं पाते हैं। और ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है, ऐसा ही कुछ आपके जीवन में घटना घटित होने वाला है। जिस चीज के बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं किए थे, वह चीज अब आपको मिलने वाला है। अब आपका सभी सपने सच होने वाले हैं। हम प्रार्थना करते हैं कि प्रभु आप सभी को अपने चरणों में स्थान दें और भरपूर धन संपत्ति प्रदान करें, विशेष रूप से उन लोगों को जिनकी पहली और आखिरी इच्छा सिर्फ प्रभु का आशीर्वाद हो। प्रभु आप सभी को इतना संपन्न बनाएं कि आपका जीवन हर दिन दोगुनी और रात चौगुनी उन्नति की ओर अग्रसर हो। आप सभी को ढेर सारी बधाई। भगवान स्वयं आपके घर पधारने वाले हैं और आपको धन धान्य से भरपूर कर अमीर बना देंगे। जी हां, समय आ गया है। अब आप राजा महाराजाओं को भी पीछे छोड़ देंगे। एक बहुत बड़ी दिव्य शक्ति का आगमन आपके जीवन में होने जा रहा है और आपकी किस्मत जल्द ही बदलने वाली है। देवों के देव महादेव की तीसरी आंख खुल चुकी है और आज के बाद से आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन आने वाला है। यह घटना सबको चकित कर देगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, जब भी पृथ्वी पर अधर्म बढ़ा है तब भगवान ने अपनी तीसरी आंख खोली है और जब महादेव की तीसरी आंख खुलती है तो पूरे ब्रह्मांड में हलचल मच जाती है। देवों के देव महादेव को 33 कोटि देवी देवताओं में सबसे अलग और विशेष स्थान प्राप्त है। वर्तमान समय में जब अच्छे और मासूम लोगों के साथ अन्याय हो रहा है, महादेव ने अपनी तीसरी आंख खोल दी है। अब जल्द ही एक बड़ा परिवर्तन होगा और न्याय का तांडव देखने को मिलेगा। जी हां, यह प्रकृति का नियम है, इसीलिए लोगों की बातों को अपने दिल पर मत लें। सबसे बड़ा रोग है, क्या कहेंगे लोग। लोगों की बातों को नजरअंदाज करें और अपनी मंजिल की ओर आगे बढ़ते रहे। जिस दिन आप सफल होंगे, वही लोग जो आज आपके पीछे बुराई कर रहे हैं, आपकी सफलता के पीछे पीछे भागेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आप कैसे सफल हुए। अगर आप गुरु जी की इन बातों से सहमत हैं और इन्हें समझ पाए हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक जरूर करें, क्योंकि हम बड़ी मेहनत से ग्रह गोचर के आधार पर यह ज्योतिष कार्यक्रम बनाते हैं और इसके लिए आपका एक लाइक बनता है। नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव और जय माता दी जरूर लिखें।
अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है, कौन सी खुशखबरी आपको मिलेगी और कौन सी सावधानियां आपको बरतनी होंगी। आपके जीवन में एक बड़ा धमाका होने वाला है। आपकी कुंडली में जबरदस्त बदलाव आएगा और खुशियों का बम फूटने वाला है। जी हां, पैसों को लेकर एक बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है। यह इतनी बड़ी खुशखबरी होगी कि आप खुशी से झूम उठेंगे। हमने कभी सोचा भी नहीं था कि भगवान इतना बड़ा चमत्कार करेंगे। अब आपका जीवन बदलने वाला है। वह सपने जो वर्षों से अधूरे पड़े थे अब पूरे होने वाले हैं। जिसके लिए आप इतने ने समय से तरस रहे थे, वह अब आपको मिलने वाला है। अब आपको गरीबी और संघर्ष में जीने की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि ईश्वर ने आपकी प्रार्थना सुन ली है। चाहे कुछ भी हो जाए, सच्चाई को कोई दबा नहीं सकता और बुराई को कोई उभार नहीं सकता। अब ईश्वर आपके साथ न्याय करने वाले हैं। बुरे कर्म करने वालों को दंड मिलेगा और अच्छे कर्म करने वालों को उनके कर्मों का फल मिलेगा। अगर आप यह सोच रहे हैं कि यह समय कब आएगा तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब समय आ चुका है, बस अपने धैर्य को बनाए रखें और सब कुछ ईश्वर पर छोड़ दें। अब ईश्वर ही आपके जीवन की दिशा तय करेंगे और वही करेंगे जो आपके लिए उचित होगा। तैयार हो जाइए, क्योंकि आने वाले 10 से 12 घंटों के भीतर आपकी जिंदगी में एक बड़ा और अद्भुत बदलाव आने वाला है। जी हां, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत बड़ी तरक्की करने जा रहे हैं। आप सही सुन रहे हैं मेरे प्रिय मित्रों, अब आप सफलता के नए शिखर पर पहुंचने वाले हैं। भगवान महादेव ने आपके लिए 7 शुभ संदेश भेजे हैं जो आने वाले 10 से 12 घंटों के भीतर आपको मिलेंगे। यह संदेश आपके जीवन को बदल देंगे और वह समय आने वाला है जब आपके जीवन में खुशियों का झरना बहने लगेगा। यह समय आपके लिए अत्यंत शुभ होगा और आप कामयाबी के झंडे गाड़ने वाले हैं। खास बात यह है कि नए वाले 10 से 12 घंटे आपके लिए भाग्य का उदय करने वाले हैं। इस समय अवधि में कुंडली में बने हुए शश योग काल, सर्प योग, अमृत सिद्ध योग, धन योग और राज्य योग जैसे शुभ योगों के कारण भगवान भोलेनाथ की कृपा आप पर बरसने वाली है। आपके जीवन में जो भी कष्ट, संकट और परेशानियां हैं वे अब दूर होने वाली हैं। मेरे प्यारे मित्रों, अब वह समय आ गया है जब आपके सारे दुख हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगे। भगवान महादेव की कृपा से आपकी जिंदगी में वह चमत्कार होगा जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। कई बार हमारे जीवन में अप्रत्याशित रूप से कुछ अच्छा हो जाता है और यही इस बार भी होने जा रहा है। आज रात 12 बजे के बाद आपकी जिंदगी में एक नई शुरुआत होगी।
कल सुबह सूर्योदय से पहले आपके जीवन में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा और यह बदलाव देवों के देव भगवान महादेव की कृपा से होगा। आपके जीवन की सारी परेशानियां, दुख और संकट समाप्त हो जाएंगे और खुशियों का सैलाब आपके जीवन में आएगा। जी हां, आपके सारे अधूरे सपने अब सच होने वाले हैं। यदि आप अपने सपनों को हकीकत में बदलना चाहते हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें। यह ज्योतिष कार्यक्रम बहुत खास और महत्वपूर्ण है और पूरी तरह से ग्रह गोचर के आधार पर तैयार किया गया है। हम हवा में बातें नहीं कर रहे हैं, बल्कि गहन विश्लेषण के बाद इस ज्योतिष कार्यक्रम को बनाया गया है। अगले 10 से 12 घंटों का महाराशिफल आपके जीवन पर क्या असर डालेगा, हम इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम बताएंगे कि अगले 10 से 12 घंटे आपके लिए कैसे रहेंगे। आपका व्यापार, नौकरी, बिजनेस, स्वास्थ्य, लव लाइफ और धन का लेन देन कैसा रहेगा, इन सभी पहलुओं पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी विनती है, अगर आप भगवान महादेव के सच्चे भक्त हैं तो उनके प्रति सच्चे आस्था रखें। ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में 3 बार हर हर महादेव और ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। भगवान महादेव कभी अपने भक्तों को निराश नहीं करते। उनके आशीर्वाद से आपकी खाली झोली खुशियों से भर जाएगी। तो प्रेम से बोलिए हर हर महादेव। अब आपके सामने वह समय है जब पूरी दुनिया आपके कदमों में होगी। आपको सिर्फ 2 बातों का ध्यान रखना है और आपकी जिंदगी बदल जाएगी। यदि आपने इन बातों को समझ लिया और समय रहते इन्हें अपना लिया तो भगवान महादेव के आशीर्वाद से आपको जीवन में श्रेष्ठ और बेहतरीन परिणाम मिलेंगे। आप एक खुशहाल और सफल जीवन जीने में सक्षम होंगे। यह दुनिया मतलबी है और इसमें कई ऐसे लोग होते हैं जो आपको निराश और नेगेटिव करते हैं। जब आप कुछ करने की ठान हैं तो यह लोग तुरंत कह देंगे, तुम नहीं कर पाओगे, यह तुम्हारे बस की बात नहीं है। ऐसे मनहूस लोगों से दूर रहे जो आपके कार्यों में बाधा डालते हैं। जैसे ही आपको लगे कि कोई व्यक्ति आपको डिमोटिवेट कर रहा है, उनसे दूर हो जाएं, तभी आप जीवन में सफल हो पाएंगे और आगे बढ़ेंगे। अगर आपको यह बात समझ में आई हो तो बोलिए, जी हां गुरुजी, आप सही कह रहे हैं। आपके जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है और यह बदलाव आपकी जिंदगी को चार चांद लगा देगा। यह कोई मजाक नहीं है। ज्योतिष शास्त्र की भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती। जी हां, आज आपके जीवन का एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। एक तरह से कहें तो आपकी किस्मत का दूसरा पन्ना खुलने वाला है। हम आपको यह बताना चाहते हैं कि आपके जीवन में जो बदलाव आने वाला है उसे जानकर आप बहुत खुश हो जाएंगे।
इस दुनिया में ठोकर खाने से बहुत सी चीजें टूट जाती हैं, लेकिन कामयाबी एक ऐसी चीज है जो ठोकरें खाने के बाद ही मिलती है। अगर आपको जीवन में बहुत ठोकरें मिल रही हैं तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द एक बड़ी सफलता प्राप्त करने वाले हैं। यह सच है कि ईश्वर सच्चे इंसान को थोड़ी देर से लेकिन पूरी ईमानदारी के साथ देते हैं। वहीं गलत राह पर चलने वाले लोग भले ही सब कुछ पा लेते हो, लेकिन भगवान ऐसे लोगों का कभी साथ नहीं देते। जो व्यक्ति चोरी, बेईमानी या दूसरों का हक छीनकर धन कमाता है, उसके पास सब कुछ हो सकता है, लेकिन एक दिन सब कुछ छिन जाता है। भगवान शनिदेव भी कहते हैं कि भले आप थोड़ी कम कमाई करें, लेकिन सही रास्ते पर चलकर कमाइए। अगर आप सही राह पर चलेंगे तो भगवान भी आपका साथ देंगे। भगवान शनिदेव आपको कौन-कौन से पांच शुभ संकेत देने वाले हैं और आपकी जिंदगी में कौन-कौन से बदलाव आने वाले हैं। यह बदलाव आपके लिए सकारात्मक होंगे या नकारात्मक, और कौन सी सावधानियां बरतनी होंगी, यह सब हम आपको विस्तार से बताएंगे। अब बात करते हैं न्याय के देवता भगवान शनिदेव की, जिन्होंने आपके भाग्य को, को लिख दिया है। आज आपको पांच बड़े शुभ संकेत मिलने वाले हैं। सबसे पहले खुशखबरी यह है कि नौकरी करने वालों को एक बड़ा पद प्राप्त हो सकता है, जिससे घर में खुशियों का माहौल रहेगा। परिवार के सभी सदस्य एकजुट होकर खुश होंगे। यदि कोई कानूनी समस्या चल रही है तो किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह लेकर आगे बढ़ें, इससे आपके लिए हालात बेहतर हो सकते हैं।